यहां पर जो भी alphabet आप normally type करेंगे तो वो small letter में type होगा मगर आपको कुछ letters capital में type करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा इसके लिए 2 switches है एक है shift एक है caps lock shift की जो है उसको press करके पकड़के फिर जो alphabet को आप press करेंगे तो वो capital letter में print होगा अगर shift की छोड़ देंगे तो small letter में type होगा तो shift की के मदद से आप लोग capital letter कर सकते हैं मगर उसको press करके रखना पड़ता है और caps lock की मदद से भी आप capital letters कर सकते हैं मगर caps lock key जो है यह toggle की है caps lock key को आपको एक बार on करना पड़ेगा जैसे ही caps lock को एक बार दबाएंगे तो on हो जाता है caps lock on होने के बाद आप जो भी alphabet press करेंगे वो सब capital letter में ही print होगे caps lock को जैसे ही आप off कर देंगे उसके बाद जो भी type करेंगे वो small letter में type होगा और shift का एक और काम है कोई switch के उपर कुछ symbols हैं उसको अगर आपको print करना है तो shift को press करके ओ switch को press करना पड़ेगा